हे गाइस, मैं सुमित को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Hotel Management Helper YouTube channel पे। सो फ्रेंड्स, अभी फाइनली NCHM Counselling के फर्स्ट राउंड का जो रिजल्ट है वो पब्लिश हो चुका है NCHM Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर में। सो आज के इस वीडियो में पूरी डिटेल्स हम लोग जानने वाले हैं कि किस तरीके से अपना रिजल्ट देखना है, फर्स्ट राउंड में हमें कोई सीट अलॉट हुआ या नहीं, इसको कैसे पता करना है, उसके लिए आज के वीडियो होने वाला है। सो अभी फर्स्ट राउंड के सीट अलॉटमेंट के रिजल्ट को देखने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NCHM Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ नीचे आप देख लोगे इस प्रोफाइल में कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में यहाँ पे round one seat allotment result for BSc in hotel management, इस पे हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आपको आपका रोल नंबर, पासवर्ड और साथ ही साथ नीचे ये जो कैप्चा दिख रहा है, ये सिक्योरिटी पिन, इसको फिल करने के बाद सिंपली साइन इन कर देना है। जैसे ही साइन इन करते हो आपके सामने में आपका प्रोफाइल ओपन होकर के आ जाता है।
अब यहाँ देखोगे अवेलेबल सर्विसेज में Seat Allotment Result highlight हो रहा है न्यू करके, इस पर सिंपली हम लोगों ने क्लिक कर देना है। तो Seat Allotment Result पे हम लोग क्लिक करते हैं। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे देखो फिर से आपको Seat Allotment Result जो है उस पर फिर से एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने में Seat Allotment Details open होकर के आ जाता है। अब
सो आप यहाँ पे देख लोगे इस स्टूडेंट को फर्स्ट राउंड के सीट अलॉटमेंट में
IHM Mumbai allot हुआ है। अब आपको बता दें कि वैसे स्टूडेंट जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है इस राउंड में, घबराने की कोई बात नहीं है। आगे नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूं या फिर आगे एक दो वीडियो बाद में बताने वाला हूं कि किस तरह से पूरा प्रोसेस करना है कि आपको सेकेंड राउंड में कॉलेज मिल ही जाए। सो वेट करें, ज़्यादा घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों को भी फर्स्ट राउंड में कोई भी सीट नहीं मिला है, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लो, आगे सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज मिल जाएगा, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। और जिन लोगों को अभी कॉलेज यहाँ पे मिल गया, फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गया है, तो आप यहाँ पे डाउनलोड सीट अलॉटमेंट लेटर है, इस पर क्लिक करके एक पीडीएफ आएगा, उसको डाउनलोड कर लो, डाउनलोड करके सेव से रख लो या फिर इसका प्रिंट आउट निकाल करके रख लो। अब वैसे स्टूडेंट जो अपने फर्स्ट राउंड में मिल, आए गए सीट से सेटिस्फाइड नहीं है, जो भी आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हुआ है, अगर आप उस सीट से सेटिस्फाइड नहीं हो तो आगे आपको क्या करना है कि आपको सेकेंड राउंड में आपका डिजायर कॉलेज मिल जाए। इन सभी के लिए आगे नेक्स्ट वीडियो में मैं सब कुछ बताने वाला हूँ पूरी डिटेल से। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो NCHM Counselling से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाला हर एक वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि NCHM Counselling का एक भी प्रोसेस अगर आप मिस करते हो या एक भी प्रोसेस में गलती करते हो तो वो आपके लिए बहुत ही महंगा पड़ने वाला है। और बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब हर एक स्टेप पे के ऊपर मैं वीडियो ला ही रहा हूँ, तो वीडियो को देख करके अपना जो भी आगे का स्टेप है वो करो, जिससे सब कुछ ईजिली हो और कोई गड़बड़ी ना हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एंड मैक्सिमम शेयर करें उन सभी स्टूडेंट्स के पास जिन्होंने अभी काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट किया था, तो उन सभी को ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें, जिससे वो प्रॉपर तरीके से देख पाए कि रिजल्ट को कैसे देखना है। हमें INSTAGRAM पे फॉलो करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।